हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं सद्दाम। दोस्तों, nta NET का जो एग्ज़ाम है वो बहुत ही जल्द होने वाला है, जैसा कि डेट आ चुकी है। और तो दोस्तों, अब क्योंकि हम वीडियो बनाएं तो बहुत समय लगेगा और ज़्यादा हम कवर नहीं कर पाएंगे। जैसा एग्ज़ाम का समय बहुत कम है तो हमने स्टूडेंट्स की हेल्प के लिए एमसीक्यू क्वेश्चन हमने तैयार किए हैं। ये nta NET, college lecturer और First grade, आप College lecturer और First grade में भी इन क्वेश्चनों को काम में ले सकते हैं। और अगर आप आईएएस, यूपीएस, आईएएस और पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें भी आप इसे काम में ले सकते हैं। ये हमारी क्लास नंबर थर्ड है दोस्तों, ठीक है ना। इससे पहले हमने दो क्लास तैयार कर रखी हैं और आपको प्ले लिस्ट में वो मिल जाएंगी। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम क्वेश्चन नंबर एक। इसमें दे रखा है सुमेलित कीजिए। इसमें क्या करना है दोस्तों, सुमेलित करना है। क्योंकि आपने नेट का एग्ज़ाम दिया होगा तो आपको पता होगा कि नेट में से किस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर आप पहली बार एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आप ये याद रखें कि नेट में कोई सिंपल क्वेश्चन प्रश्न बिल्कुल नहीं पूछे जाते। और जब से nta exam लेना चालू किया है उसके बाद तो जो पेपर का जो लेवल है वो काफ़ी बढ़ चुका है। तो दोस्तों सुमेलित कीजिए। जो दूसरा मंडल है, दूसरे मंडल को दोस्तों किसने लिखा था, इसे गृहस्मंद ने लिखा था, इसमें थ्री आएगा, ठीक है ना। जो तृतीय मंडल है, जो तृतीय मंडल है इसे दोस्तों विश्वामित्रा ने लिखा था, ठीक है। इसके बाद जो सातवां मंडल है उसे वशिष्ठ ने लिखा था और नौवां मंडल है इसे अंगिरा ने लिखा था, ठीक है ना। ये तो दोस्तों हमारे हो गए इस तरीके से, दूसरा मंडल, तीस, तीसरा मंडल, सातवां मंडल, नौवां मंडल किसने लिखे थे। लेकिन दोस्तों जो ये क्वेश्चन जो हमने तैयार किए हैं, ये क्वेश्चन इस आधार पर करे हैं, अगर हम अब इनकी अंदर की सारी डिटेल को समझें तो एक प्रश्न के अंदर से कम से कम पांच आंस, पांच या छह आंसर निकल कर आते हैं कम से कम। जैसे जो दूसरा मंडल है दोस्तों, दूसरा मंडल है गृहस्मंद ने लिखा था, ठीक है ना। अब इससे क्या जानकारी मिलती है इसके बारे में दोस्तों, इससे जानकारी दोस्तों ये भी मिलती है, आभ्यांत्रिकी की जानकारी मिलती है। तीसरा मंडल है जो दोस्तों, तीसरे मंडल से क्या जान जानकारी मिलती है, गायत्री मंत्र की जानकारी मिलती है तीसरा मंडल से। सातवां मंडल है, सातवां मंडल से दस राजाओं के युद्ध की जानकारी मिलती है दोस्तों। नवा जो मंडल है, नवा मंडल से सोमरस के बारे में जानकारी मिलती है। दोस्तों कितने अच्छे प्रश्न हो गए आपके, एक प्रश्न के अंदर से कितने आंसर आ चुके हैं आपके। तो दोस्तों समझने का अर्थ यही होता है। और जो nta NET, college lecturer और First grade का जो लेवल होता है वह कोई एसएससी, कोई बैंक का, कोई सेकंड थर्ड ग्रेड का लेवल नहीं है, एक अपने आप में एक बहुत बड़ा लेवल होता है। तो हमें इस तरीके से इन्हें समझना है। तो राइट आंसर इसमें क्या आएगा, बी आएगा राइट आंसर, ठीक है दोस्तों।
इसके बाद दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर है दूसरा है, सुमेलित कीजिए। इससे भी क्या करना है दोस्तों, सुमेलित करना है, ठीक है ना। जो ऋग्वेद है और ये हैं, ये उपनिषद हैं दोस्तों, ठीक है ना। ये वेद हैं, वेद के कौन से उपनिषद हैं ये समझना दोस्तों। जो ऋग्वेद है दोस्तों इसका कौन सा उपनिषद है, कोष्ठ की उपनिषद है, ठीक है ना दोस्तों। इसके बाद दोस्तों सामवेद है, सामवेद का केन उपनिषद है, ठीक है ना। यजुर्वेद है, यजुर्वेद का कठ उपनिषद है, है ना। इसके बाद अथर्ववेद है, अथर्ववेद का मुंडक उपनिषद है। ये इनके उपनिषद आगे दोस्तों। अब दोस्तों जो ऋग्वेद है सबसे पुराना जो वेद है वो ऋग्वेद है, जिसमें कितने मंडल हैं, दस मंडल हैं। दो से जो सात तक मंडल हैं, सबसे पहले ये दो से सात तक मंडल लिखे गए थे, जिन्हें क्या कहा जाता है, वंश मंडल कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगर वंश मंडल आपसे पूछ लिया जाता है तो क्या आएगा, दो से सात तक क्या आएंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों इस तरीके से हमें समझना है। सामवेद है दोस्तों, सामवेद में क्या है, ये संगीत से संबंधित है। जो यजुर्वेद है जो दोस्तों ये यज्ञों से संबंधित है, यज्ञ और हवन से संबंधित है। अथर्ववेद है जो लास्ट का है, ये जादू टोने से संबंधित है दोस्तों। इस तरीके से दोस्तों हम, क्योंकि अगर मैं प्रश्न बनाने बैठूं तो एक टॉपिक में से 25, 30, 40 प्रश्न बन जाते हैं, लेकिन मेरा दोस्तों उद्देश्य मुख्य ये है मैं एक टॉपिक में से 15 तक क्वेश्चन बनाऊं और उसे एक आपको एक अच्छी तरह समझाऊं, क्योंकि जब एक प्रश्न के अंदर से 4-5 आंसर निकल जाते हैं तो 15 के कितने हो गए दोस्तों, 50 एक आंसर तो हमें यहीं पर मिल जाएंगे। इसीलिए आप मेरी जो मैं व्याख्या समझाता हूं इस पर आप बहुत ज़्यादा ध्यान दें, ठीक है ना। तो इसमें राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, ए आ जाएगा राइट आंसर, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा आ गया दोस्तों, तीसरा है। इसमें क्या है, ये प्रश्न दोस्तों आया हुआ प्रश्न है, बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। इसमें क्या है दोस्तों, नेत्र, जो नेत्र है ये किससे संबंधित है, ज्योतिष, इसको ज्योत नेत्र, ज्योतिष को नेत्र कहते हैं दोस्तों। इसके बाद क्या है, जो नासिक, जो नासिक किससे है संबंधित है दोस्तों, शिक्षा, शिक्षा से नासिक संबंधित है दोस्तों। जो कान है, कान किससे संबंधित, निरुक्त से संबंधित है दोस्तों। ये क्या है, ये दोस्तों जो छंद हैं छह, उनसे उनको बोला जाता है, ठीक है, जो शिक्षा से संबंधित है। मुख, मुख दोस्तों किससे संबंधित है, व्याकरण से संबंधित है दोस्तों। आगे दोस्तों हमारा राइट आंसर क्या आएगा, सी आ जाएगा दोस्तों इसमें राइट आंसर। ये दोस्तों हमारे छंदों को बोला जाता है जो छह हैं, ठीक है ना, जिसे षड दर्शन, ये आगे साहब इस तरीके से इनको बोला जाता है। ये हमारा तीसरा प्रश्न हो गया। इसके बाद है दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, सुमेलित कीजिए। ये प्रश्न दोस्तों बहुत अच्छा है, इन्हें हमें सुमेलित करना है। क्या करना है दोस्तों, सुमेलित करना है, ठीक है ना। इसमें महिषी किसे बोलते हैं, पटरानी को बोलते हैं, जो राजा की रानी होती है।
सूत किसे बोलते हैं? राजा का जो सारथी होता है। कुम्हार को कुलाल बोलते हैं। क्षेत्र, जहाँ कृषि योग्य जो भूमि होती है उसे क्षेत्र बोलते हैं। और जो बंजर भूमि होती है वो, वो होती है जिसे जोता नहीं जाता। लेकिन क्षेत्र को दोस्तों, क्षेत्र पर अगर प्रश्न आ जाए वह कौन सी भूमि है जिस पे प्रति वर्ष खेती की जाती है, वो कौन सी है दोस्तों? क्षेत्र है। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा जो इसमें इस तरीके से जो दोस्तों जो हमारा इसमें राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, इसमें राइट आंसर हमारा आ जाएगा डी आ जाएगा दोस्तों। बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? डी आ जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, पांचवा प्रश्न है दोस्तों हमारा, सुनसेप की कथा प्राप्त होती है। जो सुनसेप की जो कथा है ये कहाँ से प्राप्त होती है दोस्तों? सुनसेप की एक कथा समझ लीजिए पहले तो आप। जो ये सुनसेप की जो कथा है इसमें क्या होता है, पिता अपने पुत्र को बेच देता है, जिससे यह पता चलता है संतान पर पिता का अधिकार था, ठीक है ना। क्या संतान पर पिता का अधिकार था, सुनसेप की घटना से ये पता चलता है। और ये दोस्तों ऋग्वेद के ऋग्वेद के ऐत्रेय ब्राह्मण में है। कौन से ब्राह्मण में दोस्तों? ऐत्रेय ब्राह्मण में है। और इस ऐत्रेय ब्राह्मण में ही राजा के राज्य अभिषेक से संबंधित जानकारी भी प्राप्त होती है। और ये जो ऐत्रेय ब्राह्मण है दोस्तों, ये किसका है? ऋग्वेद का ही ब्राह्मण है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? ए आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न कौन सा है दोस्तों? पुत्र अंतिम बार अपनी मां के साथ कब भोजन करता था? ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, बहुत अच्छा प्रश्न है। पुत्र अपनी मां के साथ कब भोजन करता था? दोस्तों पुत्र जो अपनी मां के साथ भोजन करता था वो उपनयन संस्कार के समय करता था, नंबर ए आएगा। अब और समझना कैसे करता था भाई। उपनयन संस्कार के बाद वेद आरंभ हो जाते थे, शिक्षा प्राप्त हो, शिक्षा चालू हो जाती थी। शिक्षा के बाद उस समय पहली बार बाल कटाए जाते थे, केशांत, ठीक है ना। तो फिर इसके बाद जो ये वेद आरंभ है, ये वेद आरंभ किससे है? उपनयन संस्कार से पहले का ही है। तो अंतिम रूप से दोस्तों उपनयन संस्कार के समय भोजन करता था, उसके बाद वेद आरंभ, शिक्षा प्राप्त हो जाती थी, फिर बाल कटाता था केशांत, और उसके बाद समावर्तन संस्कार होता था, और उसके बाद विवाह होता था, फिर अपनी पत्नी के साथ रहना चालू कर देता था, और फिर कभी अपनी माँ के साथ भोजन नहीं करता था। तो राइट आंसर ए आएगा दोस्तों, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है सातवां, सबसे अच्छा कौन सा आश्रम है? दोस्तों आश्रम तो ये सभी अच्छे हैं, ब्रह्मचार्य आश्रम भी अच्छा है जो एक से पच्चीस वर्ष चलता है, ठीक है ना। तो गृहस्थ आश्रम पच्चीस से पचास वर्ष चलता है, ठीक है ना। वानप्रस्थ आश्रम पचास से पचहत्तर वर्ष चलता है, संन्यास आश्रम पचहत्तर से सौ वर्ष चलता है। क्योंकि जो मानव की जो उम्र मानी गई है वह सौ वर्ष मानी गई है, और इसे चार में विभाजित करने के बाद प्रत्येक आश्रम में कितना वर्ष निकालता है? पच्चीस वर्ष निकालता है, ठीक है दोस्तों।
ब्रह्मचार्य आश्रम में शिक्षा प्राप्त करता है, समझना पहले, ब्रह्मचार्य आश्रम में क्या करता है, शिक्षा प्राप्त करता है, ठीक है ना। उसके बाद गृहस्थ आश्रम में क्या करता है, विवाह करता है और 25 से 50 वर्ष तक रहता है। वानप्रस्थ आश्रम में क्या करता है, वो जंगल की ओर चले जाते हैं 50 के बाद, और 50 से 75 तक जंगल में रहते हैं। अगर इतने टाइम में डेथ हो जाती है तो ठीक है, अगर डेथ नहीं होती है तो फिर 75 के बाद फिर क्या कर लेते हैं, संन्यास ले लेते हैं। अब आप समझना, अब आप यहाँ पर समझिए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, यहाँ पर आप इसे समझिए, ठीक है ना। दोस्तों एक बात बताइए आप, ब्रह्मचार्य में केवल शिक्षा प्राप्त कर रहा है, वानप्रस्थ में केवल जंगल में रह रहा है, संन्यास में भी संन्यास ले लिया, तो ये जो तीनों आश्रम हैं ये कौन से आश्रम पर टिके हुए हैं, गृहस्थ आश्रम पर टिके हुए हैं। क्योंकि ब्रह्मचार्य आश्रम का भिक्षा मांगने के लिए छात्र कहाँ पर आएगा, गृहस्थ आश्रम पर आएगा। वानप्रस्थ आश्रम को भी कभी जरूरत पड़ेगी, किस पर आएगा, गृहस्थ पर आएगा। संन्यास आश्रम को भी कभी जरूरत पड़ी तो किस पर आएगा, गृहस्थ आश्रम में आएगा। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है, तो किस पर टिके हुए हैं, गृहस्थ आश्रम पर, आश्रम पर टिके हुए हैं ये, इसलिए सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट गृहस्थ है, राइट आंसर भी आएगा, गृहस्थ पर सब टिके हुए हैं। तो दोस्तों अगली बात, दोस्तों एक बात आप ये भी नोट कर लें, चारों उपनिषद हैं, चारों जो ये आश्रम हैं, इनका जो उल्लेख मिलता है वे जाबालो उपनिषद में मिलता है। किस में मिलता है, जाबालो उपनिषद में मिलता है चारों आश्रमों का उल्लेख। ठीक दोस्तों, ये हमारा हो गया यहाँ तक क्लियर। इसके बाद दोस्तों आठवां प्रश्न है, गोत्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ से प्राप्त होता है? दोस्तों जो गोत्र है, गोत्र का उल्लेख अथर्ववेद से प्राप्त होता है, राइट आंसर डी। अब आप यहाँ पर समझना, गोत्र का अथर्ववेद से प्राप्त होता है। अगर वर्ण व्यवस्था की जानकारी पूछी जाए तो जो ये ऋग्वेद है, ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त से, कौन से पुरुष सूक्त से वर्ण व्यवस्था के बारे में जानकारी मिलती है। वर्णों को चार भागों में बांट दिया गया, कर्म के आधार पर बांटा था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ये भी कहा गया था कि विराट विराट पुरुष के मुख से ब्राह्मण की उत्पत्ति हुई, उसकी भुजाओं से क्षत्रिय की हुई, उसकी जांघों से वैश्य की हुई, उसके पैरों से शूद्र की उत्पत्ति हुई। तो एक बात आप समझना, ऋग्वेद में दस मंडल हैं और अंतिम दसवें मंडल में ही वर्ण व्यवस्था की जानकारी मिलती है। तो कहने का मतलब ये है, ये वर्ण अपने स्वार्थ के लिए, अपने लाभ के लिए उच्च वर्ण के लोगों ने बांटी होंगी, शायद ये माना जाता है, ठीक है ना।
और आप सब पढ़े लिखे हैं, समझ सकते हैं इसको, क्योंकि अंतिम रूप, अंतिम अंतिम मंडल में जोड़ी जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा अथर्ववेद आएगा, ठीक है ना। और गोत्र जो ये बना है, जहाँ पर पशु रखे जाते थे, जो बाड़ा होता था वहां से ये गोत्र बना है, जहां पर गाय रखी जाती थी, उससे निकला हुआ शब्द गोत्र। यज्ञ से संबंधित जानकारी कौन से वेद से प्राप्त होती है दोस्तों? यज्ञ से संबंधित जानकारी, हवन से संबंधित जानकारी वो यजुर्वेद से प्राप्त होती है। राइट आंसर सी आएगा, ठीक है ना। सामवेद से संगीत की, अथर्ववेद से जादू टोने की और यजुर्वेद से होती है यज्ञ की जानकारी। राइट आंसर सी आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर दस है, कौन सा वेद गद्य और पद भाग में विभाजित है? तो दोस्तों जो वेद हैं वो पद में ज्यादा हैं, लेकिन एक वेद है जो गद्य में भी है और पद में भी है। तो दोस्तों वह वेद है यजुर्वेद। राइट आंसर किया जाएगा यजुर्वेद आ जाएगा। ये प्रश्न भी काफी बार पूछा गया है। महाभारत में कौन से विवाह को क्षत्र धर्म कहा गया है? दोस्तों यहाँ पर आप एक बात याद रखना, आप अब कन अब आप थोड़ा दिमाग लगाइए, कौन से को कहा गया है, दिमाग लगाइए दोस्तों। एक विवाह होता है राक्षस विवाह, जिसमें लड़की को उसके घर से उठा लाते हैं ताकत के बल से। जैसे पृथ्वीराज चौहान कन्नौज के शासक जयचंद की पुत्री संयोगिता को उठा लाए थे, उसे बोलते हैं राक्षस विवाह, जिसमें शक्ति का प्रदर्शन किया जाता है। तो उसको दोस्तों महाभारत में क्षत्र धर्म कहा गया है, लेकिन इसमें मैंने वो सोच समझ के नहीं दिया क्योंकि आप यहाँ पर दिमाग लगाएं कि क्या है। लेकिन अगर फिर भी यहाँ पर राइट आंसर थोड़ा माना जाता है जो इसके नज़दीक है, हम अब थोड़ा सा इस प्रश्न को घुमा देते हैं। महाभारत में कौन से विवाह को पवित्र विवाह कहा गया है? तो दोस्तों गांधार विवाह को भी महाभारत में पवित्र विवाह कहा गया है और राक्षस विवाह को भी पवित्र विवाह कहा गया है। तो जो गांधार विवाह है इसका महाभारत में विरोध नहीं किया गया, पवित्र विवाह में इसे शामिल किया गया है। लेकिन इसमें क्षत्र धर्म में जो राइट आंसर आएगा वो राक्षस विवाह का आएगा, जो इसमें नहीं है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हमारा अंतिम प्रश्न है, वेद आरंभ संस्कार के बाद कौन सा संस्कार आता है? जब वेद आरंभ होते हैं तो उस टाइम कौन सा संस्कार आता है? अब दोस्तों पहली बात दोस्तों, सोलह संस्कार होते हैं हिंदू धर्म के अनुसार, और गौतम, जो गौतम धर्म सूत्र के अनुसार कितने होते हैं? चालीस होते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो माने जाते हैं वो सोलह संस्कार माने जाते हैं। क्या माने जाते हैं दोस्तों? सोलह संस्कार माने जाते हैं, जो गर्भ धारण से शुरू होते हैं और अंतिम अंत्येष्टि संस्कार तक चलते हैं। एक बार थोड़ा आपको मैं रिपीट भी कर देता हूँ कौन कौन सोलह संस्कार कौन कौन से होते हैं। नंबर एक, गर्भधारण, पुष्वन, सीमांतोन्नयन, जातकर्म, नामकर्म, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ाकर्म, कर्णवेद, विद्या आरंभ, उपनयन, वेद आरंभ, केशांत, समावर्तन, विवाह और अंत्येष्टि। ये सोलह संस्कार आपको मेरी वीडियो में भी मिल जाएंगे, इस पे मैंने वीडियो बना भी रखी है। अब समझना दोस्तों, इसमें प्रश्न क्या पूछा है? वेद आरंभ संस्कार के बाद, जो वेद आरंभ है उसके बाद कौन सा संस्कार आता है? समझना दोस्तों, वेद आरंभ से पहले, वेद आरंभ से पहले कौन से, वेद आरंभ से पहले जो वेद है, आरंभ से पहले उपनयन संस्कार किया जाता है। क्या किया जाता है? उपनयन संस्कार किया जाता है। उपनयन संस्कार से पहले देखो, उपनयन संस्कार से पहले क्या किया जाता है दोस्तों? विद्या आरंभ किया जाता है, ठीक है ना। और दोस्तों वेद आरंभ के बाद होता है समावर्तन, जिसे स्नातक कहा जाता है। जब एजुकेशन कंप्लीट हो जाती है तो उसे स्नातक का समावर्तन या स्नातक कहा जाता है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर आएगा, वेद आरंभ संस्कार के बाद केशांत किया जाता है दोस्तों, राइट आंसर भी। अर्थात शिक्षा के समय जब प्रवेश करते हैं उस समय आश्रम में पहली बार बाल काटे जाते हैं, कटिंग की जाती है, जिसे केशांत संस्कार कहा जाता है। आई समझ में दोस्तों? और केशांत के बाद दोस्तों जो केशांत है इसके बाद समावर्तन या स्नातक संस्कार होता है। जो ये स्नातक ग्रेजुएशन जो शब्द निकला है ये समावर्तन यही संस्कार से ही निकला है दोस्तों। और समावर्तन के बाद शिक्षा कंप्लीट हो जाती है और उसके बाद विवाह करता है, पारिवारिक जीवन जीता है, जो पंद्रहवां संस्कार होता है। और उसके बाद अंतिम संस्कार अंत्येष्टि संस्कार होता है, जो सोलहवां संस्कार होता है। जो ये वेद आरंभ संस्कार है ये बारहवां संस्कार है दोस्तों। तेरहवां संस्कार केशांत है दोस्तों। चौदहवां संस्कार समावर्तन है दोस्तों। और समावर्तन के बाद दोस्तों पंद्रहवां विवाह है, विवाह के बाद अंत्येष्टि संस्कार है। तो दोस्तों ये सोलह संस्कार हैं और ये पूछा गया है नेट में, इस तरीके से क्रम अनुसार इस तरीके से भी प्रश्न आते हैं, इसीलिए मैंने इस प्रश्न को दिया था। तो दोस्तों ये प्रश्न है बारह जो एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इनके साथ साथ मैंने व्याख्या में और प्रश्नों को भी समझा दिया है। यहाँ पर इसकी आंसर की दे रखी है दोस्तों, आप आंसर की चेक कर सकते हैं।
और अगर आप यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट नहीं लेना चाहें तो कोई बात नहीं है, डिस्क्रिप्शन में मैंने आपके लिए PDF की लिंक दे रखी है, आप वहाँ से भी इसे देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का हमारा क्लास नंबर तीसरी थी हमारी। इससे पहले दो क्लास मैंने बना रखी हैं, अगर आपने अभी तक उन्हें नहीं देखा तो आप उन्हें एक बार देख लें, क्योंकि वो शुरुआत से हैं दोस्तों, ये तीसरी क्लास है। और अगर आप हमारे हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और आप इसी तरीके से इतिहास से संबंधित जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन्हें आप जानना चाहते हैं तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल बटन भी दबाएं। ठीक है दोस्तों, शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद।